सब्सक्राइब किजिए टेक्नोईन चैनल को एंड बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो आप कभी ना कभी सुने होंगे बायोस के बारे में एक्शली बायोस है क्या कैसे काम करता है रहता कहां पे तो आज मैं उसी के बारे में बताऊंगा मैं हूँ भासकर आप देख रहे हो टेक्नोईन स्टे टून टील एंड हीट लाइक इफ लाइट इस वीडियो सो रे में तो आप सुने ही होंगे रॉम यानि की रीड ऑनली मेमोरी एक्शली बायोस एक चीप है जो जो की एक्शल में रॉम है वो रहता है मादारवोट के साथ अटेच एंड इसका एक सोफ्ट्वेर भरसन भी है जो की आप खोलके देख सेकते हो उसके बारे में थोड़ी देर के बाद बताओंगा बाइस का काम क्या है जब हार्डवेर को अब आप वान कर देते हो एन हार्डवेर को सली कर दो जी नहीं आप हटकरों से तो पथ्थर डालो जो करो उसको डिलिट नहीं कर पाऊगे आप क्यूंकि यह जो बायोस है यह मादावोर्ट के साथ ही अटाच रहता है एंड इसका जो मादावोर्ट का मैनुफेक्सर है उसके मैनुफेक्सर भी डिफरेंट कीज देता है उसको खोलने के लिए हार्डवे को नहीं उसका सॉफ्ट्वेर को डेखने के लिए भी डिफरेंट कीज रहता है normally F8 and आपका keyboard में delete button जो होता है वो अगर आप दबाते हो जब आप PC को on कर देते हो उसके बाद delete या F8 दबाते हो then आपका जो ये BIOS का settings है वो आपको डिखने को मिलेंगे तो BIOS पहले क्या करता है जब आप hardware को on कर देते हो then ये सिख करता है कि motherboard के साथ every peripherals और आपका hardware ठीक से काम कर रहा है कि नहीं इसका basic जो settings है वो settings काम कर रहा है कि नहीं उसके बाद अगर all are okay then it's fine अगर all are not okay then वो बीप देता है double बीप बीप करके sound देता है तो उसके बाद अगर everything is okay then ये power देता है पुरा मारा बुद को उसके बाद जो operating system से operating system को on हने के लिए RAM को on हने के लिए hard drive को on हने के लिए जो files रहता है वो files लेके वो bootloader में दे देता है उसके बाद bootloader जो की main काम होता है operating system को boot करवाना याने कि load करवाना उसके बाद जो है operating system upload हो जता है जब files, subfiles, required files चाहिए उसको bootloader में दाल देता है उसके बाद bootloader क्या करता है operating system को लूर कर देता है उसके बाद आप क्या है operating system को login कर सकते हो उसके बाद आपका जो काम रहता है वो कर सकते हो तो BIOS का और भी काम रहता है जैसे आप अगर उसका जो software part जो मतलब graphical user interface पर आप खोलते हो delete दबा के या effect दबा के देन आपको दिखने को मिलेंगे कि आप pen drive enable करना चाहते हो या disable करना चाहते हो यानि कि USB port enable या USB port disable अप करना चाहते हो कि नहीं वो सब settings रहता है BIOS पर ही and also यह आपका booting device यानि कि boot अगर मानली से आप नया computer खरी ले ले हो and उसके बाद आप operating system दालना चाहते हो तो कहां से आप operating system को install करेंगे यानि कि from pen drive hard drive or from CD or other devices उसको सूज करने का तरिका जो options रहता है वो BIOS में ही रहता है आप BIOS में जाए उसके बाद booting device device booting menu जो होता है उस पर जाके booting device आप सूज कर सकते हो उसके बाद यह आप क्या है operating system आप install कर सकते हो ऐसा बहुत सारा functions वहां पर रहता है BIOS पर आप कभी जाईए आपका CPU on किजिए उसके बाद operating system जो है वो लोड होने device रहता है वो BIOS के उपर depend करता है BIOS पर आप modify कर सकते हो यानि कि sense कर सकते हो enable disable वो सब कर सकते हो तो यहीं है BIOS and BIOS का limitations रहता है जब आप graphical user interface पर आप खोलें खोलेंगे delete और एफे दबाके देन आप वहां पर देखेंगे कि mouse का का नहीं होता है वहां पर सिर्फ काम होता है keyboard का आप अगर कोई menu define menu सुझ करना साथ हो आप keyboard का arrow की दबा दीजिए देन वह उस menu पर shift हो जाएंगे आप mouse नहीं यूज कर सकते हो and also वहां पर animations नहीं रहता है यानि कि कुस भी मलब moving part मलब automatically जो move को होता है मलब moving होता है वह सब नहीं दीखने को आपको मिलेंगे and also limitation is that कि आप जब operating system install करेंगे then आपका जो hard drive होता है hard drive partitions का जो काम होता है वह BIOS ही करवाता है जो उसका limitation यह है कि आप 2TB के ज्यादा hard drive बाला वह partition नहीं कर पाएंगे आप you can do partition below 2TB 2TB तो उसको overcome करने के लिए नया version of BIOS आ चुका है उसका नाम है UEFI यानि कि unified extensible firmware interface तो इसमें क्या रहता है इसमें रहता है mouse का काम इसमें एनिमेशन रहता है CPU आपका CPU जो है उस वह कितना गरम हो चुका है everything वह आपको दिखने को मिलेंगे and वह automatically move होंगे यानि कि आभी मानली जे आप BIOS कोल के बैठे हो वह पर देख रहे हो कि आपका CPU है 23% hot हो चुका है गरम हो चुका है उसका बार automatically देखेंगे कि वह automatically 24 हो चुका है और maybe 22 हो चुका है मनला आप डाउन जो वह दिखने को मिलेंगे 22 को 23 हो गया वह सब animations यानि कि वह UEFI BIOS में आपको दिखने को मिलेंगे यही ठास का episode I think आप BIOS के बारे में जान सुके होंगे तो अगर पसंद आया तो hit the like don't forget to subscribe so thank you for watching